हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों, आपका रेडियो ऑपरेटर का फॉर्म भरे हुए डेढ़ साल से भी ऊपर हो चुका है और बच्चे परेशान हो चुके हैं, बहुत बुरी तरह से परेशान हो चुके हैं कि एग्ज़ाम कब होगा कब नहीं होगा। अभी थोड़े दिन पहले एक उम्मीद तो बंधी थी कि इन लोगों ने दोबारा से टेंडर की प्रक्रिया चालू की थी, परंतु उसके बाद हमको लगा था कि भाई एग्ज़ाम हो जाएगा। आप हम सबको लग रहा था कि एग्ज़ाम आने वाले तीन चार पाँच महीने में करा ही लेगा कभी ना कभी तो, परंतु अब ऐसा लग रहा है कि वह होप भी अब चली गई है। एक ऐसी खबर जो आपको कहीं ना कहीं हतोत्साहित कर सकती है, आपको कहीं ना कहीं परेशान कर सकती है, ऐसी खबर मैं जा मतलब ज़्यादातर तो लेके आता नहीं हूँ, परंतु आपके एग्ज़ाम के बारे में ये बात है तो ज़रूरी आपको देनी है। ये आप सबको पता है कि एक टेंडर की प्रक्रिया चल रही थी और टेंडर की प्रक्रिया में क्या था कि ये कंपनियों को बुला रहे थे, भर्ती बोर्ड वाले क्या कर रहे थे, कंपनियों को बुला रहे थे कि भाई ये हमारे ये ये क्राइटेरिया है। इन्होंने बोला था हम हाइब्रिड मोड में आपका एग्जाम करवाएंगे। हाइब्रिड जो मोड था उसमें कैसे था कि आपको जो क्वेश्चन मिलेगा ना, क्वेश्चन पेपर मिलेगा वो तो कंप्यूटर की स्क्रीन पे मिलेगा, बट आपको आंसर जो देने होंगे ना वो देने होंगे आपको ओ एम आर शीट पे। इसको संकर पद्धति कहते हैं, हाइब्रिड मोड कहते हैं। तो पहली बात तो ये वाला मोड था तो ये पहले ही इम्पॉसिबल लग रहा था। अब इन्होंने जो डेट रखी थी कि सत्रह तारीख के आसपास डेट रखी थी, ठीक है, कि भाई तब तक निविदाएं होंगी, तो अभी हाल फिलहाल की डेट रखी हुई थी आपकी मई की पूरी की पूरी। और उसमें फिर जिन जिन कंपनियों ने अप्लाई किया उसमें से क्या हुआ कि पहली बात तो इस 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 मोड को देखकर ऐसे कौन एग्जाम करवाता भाई, कहाँ एग्जाम होते हैं ऐसे, या तो कंप्लीटली ऑनलाइन ही होता है, कंप्लीटली ऑफलाइन ही होता है, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा है कि भाई कोई कंपनी, पहले तो उसमें ये पता, अभी जो टेंडर की बात चली कि उसमें आपका बहुत कम कंपनियों ने भाग लिया, मुश्किल से एक दो तीन कंपनियों ने इसमें भाग लिया, ठीक है। और उन कंपनियों ने भी जो भर्ती बोर्ड की जो शर्तें थी एग्जाम पैटर्न को लेकर के कि भाई तुमको हाइब्रिड मोड में एग्जाम करवाना है, तो उन शर्तों को वे कंपनियों ने हाथ उठा दिए कि भाई ऐसा ऐस, इस तरह से एग्जाम हम नहीं करवा पाएंगे। तो इस तरह से एग्जाम नहीं करवा पाएंगे तो आप ये समझ लीजिए कि जो ये टेंडर है ना, ये जो टेंडर है, ये टेंडर पूरी तरह से फेल हो गया है। और टेंडर पूरी तरह से फेल हो गया है, इसका मतलब जो आपके एग्जाम की उम्मीद अब आने वाले दो तीन चार महीने में बन रही थी, वो एग्जाम की उम्मीद अब बहुत आगे बढ़ गई है। अब पता नहीं एग्जाम कब होगा कब नहीं होगा। आप सोच सकते हैं कि यूपी जैसे राज्य में एक एग्जाम तक कंडक्ट नहीं करवाया जा रहा है। सबको लग रहा है, भर्ती बोर्ड को भी लग रहा है कि पैटर्न चेंज करने सब चीजें बदल जाएंगी। पहले तो कह रहे थे कि धांधली, अरे यार आप ये देखो कि अगर राज्य की पुलिस यदि है या राज्य का भर्ती बोर्ड है वो एक एग्जाम को कंडक्ट नहीं करवा पा रहा है तो और क्या ही होगा, ठीक है। और जगह है, ठीक है, पुलिस अपना और जगह काम कर रही है, बेहतर काम कर रही है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन हो रहा है, परंतु यहां पर इतनी छोटी चीज के लिए भर्ती बोर्ड या जो पुलिस है वो काम क्यों नहीं कर पा रही है। अगर पुलिस चाहे तो आप ऑफलाइन एग्जाम लो, हिम्मत किसी की जो एक भी पर मार जाए उसमें, हिम्मत किसी की। पर क्या करें कि जब अपना ही घर में दिक्कत हो, है ना, नौ सौ बिल, नौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, ठीक है, जब तक अपनी ही आदत नहीं सुधरेगी, अपनी ही चीजें ठीक नहीं होंगी, तो भाई कैसे काम चलेगा। अगर भर्ती बोर्ड चाहे तो क्या नहीं हो सकता, पुलिस चाहे तो क्या नहीं हो सकती, ठीक है। आपने देखा था UPTET का एग्जाम जो था पहले वाला, अभी जो लास्ट टाइम एग्जाम हुआ था वो UPTET वाला एग्जाम कैंसिल हो गया था, और उसके बाद जब दोबारा एग्जाम करवाया गया तो इतना फेयर एग्जाम हुआ कि किसी की हिम्मत नहीं हुई। और आप इसमें इंपॉर्टेंट बात ये देखो, 20 लाख लोगों ने एग्जाम दिया था, सिंगल शिफ्ट में सिंगल टाइम एग्जाम दिया। तो जब 20 लाख लोग एग्जाम दे सकते हैं तो यूपी पुलिस कांस्टेबल में 20 से 25 लाख लोग एक साथ एग्जाम नहीं दे सकते हैं क्या? बिल्कुल दे सकते हैं। एक ही शिफ्ट में एक ही बार में एग्जाम लगाओ और इतनी टाइट सिक्योरिटी रखो कि किसी की हिम्मत ना हो। बट पुलिस में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत मतलब जिनको रुपया धनमान की बड़ी इच्छा रहती है, तो उनकी इच्छाएं कहाँ तक पूरी हो पाएंगी, ठीक है। तो कम से कम इस इस भावना को त्यागना ही पड़ेगा, तभी जाके चीजें होंगी। बुरी खबर यह है कि टेंडर आपका पूरी तरह से फेल हो गया है। अब दोबारा से ये आपका टेंडर निकाला जाएगा और भगवान जाने दोबारा से आपका टेंडर कब निकलेगा, कब कंपनियां आएंगी, कब इनका ये हाइब्रिड मोड वाला जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो पूरा होगा, उसके बाद कब कंपनी आपका एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, कब क्या होगा। तो ये ऐसी ऐसी चीजें हैं। भर्ती बोर्ड ने नोटिस भी निकाला था 27 तारीख को, तो उस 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 नोटिस में कुछ विशेष बात नहीं थी, परंतु ये खबर जो है वो निकल करके आई है आपकी कि जो आपका टेंडर है वो लगभग एक तरह से असफलता की तरफ बढ़ गया है और आपका एग्जाम अब जल्दी से नहीं होगा। बट फिर भी जो भी लोग, जितने भी लोग हैं जितने भी लोग हैं और सीरियसली तैयारी कर रहे हैं, उनके पास कोई और ऑप्शन तो है नहीं है। आपको यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी करनी है। अब आप सबको मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा कि अपनी तैयारी आप करते रहो, बट अपनी तैयारी को थोड़ा सा डाइवर्ट कर दो आप दिल्ली पुलिस की तरफ, क्योंकि दिल्ली पुलिस का जो फॉर्म निकलेगा ना वो 1 सितंबर में निकलेगा आपका, और एग्जाम आपका अक्टूबर नवंबर में हो जाएगा। जहां तक संभवतः मुझे याद है अक्टूबर नवंबर का टेंटेटिव डेट जो है वो आपके एसएससी ने दे रखा है, संभवतः वो अक्टूबर नवंबर है या नवंबर दिसंबर है। तो मोटा मोटा आपको आज से 5 महीने मिलने वाले हैं और आप आराम से तैयारी कर सकते हैं। जीएस की वीडियोज मैं डालना शुरू करने वाला हूं यूट्यूब पे ही, तो आप उसको देखना शुरू कर दीजिए। बाकी हिंदी क्लासेस भी आपकी डलती रहेंगी और भी बहुत सारी चीजें आपके लिए, बहुत शानदार लोगों के संघर्ष से भरे हुए इंटरव्यू आपके दिल्ली पुलिस और यूपी पुलिस कांस्टेबल के, वो सब आपको देखने के लिए मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए अगर आपको अच्छी लगती है। तो इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI PATHSHALA, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।